नमस्कार दोस्तों, Indian money dot com Hindi पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है fayaz. हर इंसान चाहता है कि यार वो भी थोड़े बहुत पैसे जमाएं अपने लिए, अपने फैमिली के लिए, अपने करियर के लिए, और बहुत बार इस चीज़ को हासिल करने के लिए हम लोग अलग-अलग तरह की तरकीबें आजमाते हैं, अलग-अलग तरह के हथकंडे आजमाते हैं। लेकिन जो सबसे इफेक्टिव और सबसे कम रिस्क वाला तरीका है वो है डेफिनेटली है म्यूचुअल फंड्स का। अगेन म्यूचुअल फंड्स में भी बहुत सारे अलग-अलग तरह के कैटेगरीज होते हैं। इक्विटी बेस्ड म्यूचुअल फंड्स होते हैं, डेट बेस्ड म्यूचुअल फंड्स होते हैं, टैक्स सेविंग म्यूचुअल फंड्स होते हैं, इसके अलावा बहुत सारे होते हैं, गोल्ड ईटीएफ्स वगैरह भी होते हैं। अब अगेन, अगेन इक्विटी में, अ, बहुत सारी सब डिविजन्स होती हैं, स्मॉल कैप होती है, मिड कैप होती है, लार्ज कैप होती है। तो जैसे कि लार्ज कैप बेसिकली वो कंपनीज होती है जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन बीस हजार करोड़ से ज्यादा का होता है, जैसे कि इन्फोसिस, जैसे कि टाटा, जैसे कि रिलायंस एक्सेट्रा। अब आते हैं, अ, मिड कैप पर। तो मिड कैप बेसिकली वो कंपनीज होती हैं जो कि पांच हजार करोड़ से लेकर बीस हजार करोड़ के बीच में जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन होता है उनको बोलते हैं मिड कैप। और स्मॉल कैप बेसिकली वो जिनका कि पांच हजार करोड़ से कम के आसपास का वैल्यूएशन होता है उसको कहते हैं स्मॉल कैप। अब देखिए यहां पर प्रॉब्लम ये होती है कि जब बात आती है कि किसका चुनाव करें तो लार्ज कैप के अलग फायदे हैं, मिड कैप के अलग फायदे हैं, स्मॉल कैप के अलग फायदे। लेकिन मिड कैप बेसिकली अगर आपको मीडियोकर लेवल का रिस्क लेके चलना है और डिसेंट रिटर्न्स हासिल करने हैं तब मिड कैप वाले जो म्यूचुअल फंड्स होते हैं वो काफी इफेक्टिव होते हैं, काफी कॉस्ट सेविंग होते हैं और काफी हद तक आप इसमें अच्छे खासे रिटर्न्स भी बनाते हैं। इसलिए आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन से कौन से ऐसे अच्छे म्यूचुअल फंड्स हैं, specially mid cap based mutual funds, जिन्होंने कि इस, पिछले कुछ सालों में काफी कमाल के आपको रिटर्न्स दिए हैं। तो यहाँ पर हम लोग अलग-अलग अवधि देखेंगे, हम लोग, अ, शॉर्ट टर्म देखेंगे, हम लोग मिड टर्म देखेंगे और हम लोग लॉन्ग टर्म भी देखेंगे, ताकि आपको एक बेहतर पर्सपेक्टिव मिले कि हाँ अगर मैं थोड़े से ज्यादा वक्त के लिए अपने पैसे इस पर्टिकुलर म्यूचुअल फंड में लगाता हूँ, इस particular mid cap mutual fund में लगाता हूँ, तो मुझे किस तरह के रिटर्न्स मिलते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के सीधा पॉइंट पर आते हैं और सीधा टेबल की ओर चलते हैं। तो अगर हम लोग इस टेबल पर ध्यान दें तो देखिए जो सबसे पहला नाम यहां पर आपको दिख रहा होगा वो है एक्सिस मिड कैप फंड, जिसने आपको एक साल की अवधि में दिया है लगभग 37.88%, तीन साल की अवधि में इसने दिया है 19.12%, पांच साल की अवधि में यहां पर आपको मिले हैं 19.75% तक के रिटर्न। और बात करें अगर सात साल की तो यहां पर आपको 21.37% का रिटर्न मिला है और 10 साल की अवधि में यहां पर आपको 18.59% के आसपास का रिटर्न मिला है। फिर आते हैं डीएसपी मिड कैप फंड पर, जिसने आपको एक साल की अवधि में दिया है लगभग 33.49%, तीन साल की अवधि में यहाँ पर आपको मिला है 11.94%। फिर आते हैं पांच साल की अवधि में यहाँ पर आपको मिले हैं 18.47%, सात साल की अवधि में यहाँ पर आपको मिले हैं 20.72% और 10 साल की अवधि में यहाँ पर इस म्यूचुअल फंड्स ने आपको दिए हैं लगभग 16.95%। फिर बात करते हैं Invesco India mid cap fund की, तो यहां पर इसने 35.09% का रिटर्न दिया है एक साल की अवधि में, 14.79% का रिटर्न दिया है तीन साल की अवधि में। पांच साल में यहां पर आपको मिले हैं लगभग 17.60%, सात साल की अवधि में यहां पर आपको मिले हैं 20.48% और बात करें अगर 10 साल की अवधि की तो यहां पर आपको मिले हैं लगभग 18.04%। इस लिस्ट में चौथा है Tata mid cap growth fund, जिसने आपको दिए हैं 37.28% के रिटर्न लगभग आपको एक साल की अवधि में। तीन साल की अवधि में यहाँ पर ये नंबर काफी बढ़कर आया है ऑलमोस्ट 13.61%। पांच साल की अवधि में यहाँ पर देखिए आपको 16.92% का रिटर्न मिला है, सात साल में 20.42% का रिटर्न मिला है और आखिर में 10 साल की अवधि में आपको मिला है 17.45% का रिटर्न। आखिर में बात करते हैं निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड की, जिसने आपको 38.24% का रिटर्न दिया एक साल में, 13.07% का रिटर्न दिया है तीन साल में, पांच साल में यहाँ पर आपको मिले 17.61% के रिटर्न, सात साल में आपको मिले हैं 18.28% के रिटर्न और 10 साल की अवधि में आपको मिले हैं लगभग 13.83% के रिटर्न आपके मिड कैप म्यूचुअल फंड पर। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। यहाँ पर देखिए अलग-अलग म्यूचुअल फंड्स के अलग-अलग तरह के रिटर्न्स थे और ये मिड कैप म्यूचुअल फंड है, तो आप यहाँ पर कंप्लीटली अपने दिमाग से थोड़ा बहुत और रिसर्च करके आप ज़्यादा बेहतर जजमेंट यहाँ पर ले सकते हैं और इनमें से किसी एक म्यूचुअल फंड का आप चुनाव कर सकते हैं। और अगर आपको ये जजमेंट लेने में थोड़ी सी हेल्प चाहिए तो फाइनेंशियल ffreedom App है ना, आपको यहाँ पर हमें सिखाने में काफ़ी ज़्यादा खुशी होगी about mutual funds, about investing, about stock market investing. Specially यहाँ पर हमने जो एक कोर्स बनाया हुआ है अबाउट फाइनेंशियल फ्रीडम, और बहुत सारे ऐसे अलग-अलग कोर्सेज हैं करियर बिल्डिंग को लेकर, फार्मिंग को लेकर, बिजनेस को लेकर। और यहाँ पर आप अगर आपके एस्पिरेशंस हैं कि हाँ मुझे इन्वेस्टमेंट करना है और मुझे इन्वेस्टमेंट करके एक पैसिव इनकम का सोर्स जनरेट करना है कि चाहे मैं महीने में काम करूं या ना करूं मेरे अकाउंट में हर महीने 1 लाख रुपए गिरने चाहिए, तो ये भी आप कर सकते हैं, बशर्ते आपने सही तरह के इन्वेस्टमेंट्स किए हों तो। अगर आप इनके बारे में सीखना चाहते हैं डिटेल में तो आप डाउनलोड कर सकते हैं फाइनेंशियल ffreedom App। हम लोग काफ़ी नॉमिनल चार्जेस पर आपको उसकी सब्सक्रिप्शन दे रहे हैं और अगर आप मेरा नाम लिखेंगे प्रोमो कोड में तो आपको मिलेगा 2000 रुपये तक का स्कॉलरशिप एब्सोल्युटली फ्री। उस ऐप की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और आपको टॉप कमेंट में भी मिल जाएगी। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, फैमिली के साथ भी शेयर करिए। कमेंट सेक्शन में आके बताइए कि अगर आपके कोई सवाल हैं, कोई सुझाव हैं, कोई टॉपिक रिक्वेस्ट है तो हम डेफिनेटली उसके ऊपर भी एक जल्दी से वीडियो लेकर आएंगे। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और मैं मिलूंगा अगले वीडियो में। मेरा नाम है fayaz और आप देख रहे हैं इंडियन मनी डॉट कॉम।